आंबेडकरी एवं बौद्ध जगत के महान साहित्यकार, विचारक और चित्रकार आदरणीय शांति स्वरूप बौद्ध जी का आज दोपहर को तीन बजे दिल्ली में दुखद निधन हुआ। शांति स्वरूप बौद्ध जी आंबेडकरी आंदोलन के एक बड़े चिंतक थे। बौद्ध धर्म के बारे में उन्होंने काफ़ी लेखन किया। शांति स्वरूप बौद्ध जी के करीब सत्तर से अधिक किताबें प्रकाशित हुई हैं। उन्होंने अपनी लेखन के माध्यम से समाज में बाबा साहब का विचार और बुद्ध धम्म के विचार पहुंचाने का बहुत बड़ा काम किया है। शांति स्वरूप बौद्ध जी हमारे बीच में से जाने से आंबेडकरी और बौद्ध आंदोलन को एक बहुत बड़ी क्षति पहुंच गई है। शांति स्वरूप जी का जो नाम है, वो नाम बाबा साहब अंबेडकर जी ने रखा था। शांति स्वरूप जी का जन्म दो अक्टूबर उन्नीस सौ उनचास को दिल्ली में हुआ था। उनके दादाजी चौधरी देवीदास जी यह बाबा साहब के अनुयायी थे। वे बार बार बाबा साहब को मिलने के लिए जाते थे। चार अक्टूबर उन्नीस सौ उनचास को वो बाबा साहब को मिठाई देने के लिए गए। तब बाबा साहब ने उनको पूछा कि किसके लिए आपने ये मिठाई दी है? तब उन्होंने बताया कि मुझे पोता हुआ है। तो बाबा साहब ने पूछा, क्या उसका नाम रखा है? तो चौधरी देवदास जी ने कहा हाँ उनका नाम गुलाब सिंह रखा है। तो बाबा साहब ने कहा कि अरे ये मत नाम रखो, आ, दूसरा नाम रखो। तब चौधरी देवदास जी ने पूछना पूछा कि क्या नाम रखना है? तब बाबा साहब ने कहा कि आपके पोते का नाम शांति स्वरूप रखो। यही शांति स्वरूप बौद्ध जी आंबेडकरी और बौद्ध जगत के एक बड़े चिंतक रहे। उन्होंने बचपन से ही आम्बेडकरी आंदोलन से संबंधित रहे, क्योंकि उनको आम्बेडकरी आंदोलन की विरासत अपने दादाजी के तरफ से मिली थी। शांतिस्वरूप बौद्ध जी ने बुद्ध धर्म का प्रचार करने के संदर्भ में काम किया। वे आरपीआई के नेता रहे, दिल्ली प्रदेश आरपीआई के वे अध्यक्ष भी रह चुके। दिल्ली के अंबेडकर भवन के विकास के लिए उन्होंने काफ़ी काम किया। और महत्वपूर्ण बात यह है कि बाबा साहब का विचार लोगों तक सही मायने में पहुंचाने का काम उन्होंने किया। उन्होंने सम्यक प्रकाशन चालू किया, जो सम्यक प्रकाशन आज भारत का एक बहुत बड़ा प्रकाशन है, जिस प्रकाशन के द्वारा सैकड़ों किताबें प्रकाशित हुई है। आम्बेडकरी और बौद्ध जगत का सबसे बड़ा जो प्रकाशन है वो प्रकाशन सम्यक प्रकाशन है। तो ऐसे हमारे शांतिस्वरूप बौद्ध जी आज हमारे बीच में नहीं रहे, इसका बहुत दुख हो रहा है। और दुख इसलिए हो रहा है कि उन्होंने जो काम किया है और उनकी जो इच्छा थी, कुछ किताबों का उन्होंने जिक्र किया था कि वो, वो उनको पूरा करना था। सात आठ दिन पहले उन्होंने एक वीडियो वायरल की। वो वीडियो साकेत के संदर्भ में है। अयोध्या में जो राम मंदिर के निर्माण का काम चल रहा है, वहाँ अभी कई बुद्ध मूर्तियाँ, शिलालेख और पुरातत्विक अवशेष मिले हैं। उस संदर्भ में उन्होंने वो अवशेष, वो वीडियो तैयार किया और उन्होंने ये बताया कि आज जिसको अयोध्या कहते हैं, ये अयोध्या नगरी नहीं है, बल्कि यह साकेत नगरी है। और बुद्ध यहाँ आए थे, यहाँ बुद्ध के अवशेष के ऊपर यहाँ बड़ा स्तूप भी बनाया गया था। इस संदर्भ में उनकी वो वीडियो जो वायरल बहुत ही महत्वपूर्ण है। आज शांतिस्वरूप बौद्ध जी नहीं रहे, ये बात बहुत ही दुखद है और उनके निधन से आम्बेडकरी और बौद्ध आंदोलन को बहुत भारी नुकसान हुआ है। नमो बुद्धाय।